Hello friends, यह question है, इसमें बताया गया है कि if ku is limited to 0.32, calculate mur, mur means ultimate moment of resistance, अभी ku given है, और हमें already पता है कि ku means क्या होता है, यह होता है x u by d, x u by d के ratio को ku बोला जाता है, तो x u by d कितना हो गया, 0.32, तो x u क्या हो जाएगा, d उपर आ जाएगा, 0.32 times d, अभी ultimate moment of resistance के हमको formula पता है, एक 0.87 वाला होता है और एक 0.36 वाला है, तो हमने यहापे 0.36 वाला use किया, क्योंकि हमारे पास area of steel नहीं है, तो यह हो जाएगा 0.36 fc के bxu, d-0.42xu, यह is code में से लिया वाए, is456 में से, तो अब 0.36 जैसा है वैसा ही fc के लिख दिया, b लिख दिया, x u की जगे लिखना है 0.32d, 0.32d, ब्रैकेट में d-0.42, again x u की जगे 0.32d, अब आप देखोगे 0.36 और 0.32 मिलके हो जाएगा यह, यहाँ पर 0.42 into 0.32 बन जाएगा 0.1344, अब आप देखिए ब्रैकेट के अंदर य मिलेगा आपको 0.8656, बाहर जैसा था सभी कुछ वैसा ही, now 0.1152 और 0.8656 को आप मल्टिप्लाइ कर दोगे, तो आपको 0.099 मिलेगा, fc के नहीं पता हमने वैसा ही लिख दिया, b जैसा है वैसा ही, d और d मिलाकर बन जाएगा d square, तो यह आपका एक relation type बन गया है, mur के that's it for today, thank you very much